अगर आप फ्लाइट से सफर करते हैं तो ये खबार आपके लिए बेहत ज़रूरी है जल्द ही आपका हवाई सफर महंगा हो सकता है जी हाँ रिजिनल कनेक्टिविटी स्कीम के फंड के लिए सरकार बड़े फ्लाइट रूट्स पर पिचासी सो रूपाई लेवी लगाने जा रही है ये लेवी एक दिसम्बर से ली जाएगी जल्द ही हवाई टिकट महंगी हो सकती है सरकार ने बड़े रूट्स पर लेवी लगाने का फैसला किया है ये चार्ज हर फ्लाइट पर लगाया जाएगा इनमें बड़े शहरों के बड़े रूट्स जैसे दिल्ली, मुंबई, चन्ने, हैद्राबार, कॉलकाता, बैंगलूरू शामिल होंगे यानि अगर आप एक हजार किलोमीटर तक के रूट्स पर सफर करते हैं यानि इससे घरेलू फ्लाइट्स पर सफर भी महांगा हो जाएगा इससे एक अट्टा होने वाला पैसा, रीजनल करेक्टिविटी फंड में डाला जाएगा जिससे रियाईती किराये वाली फ्लाइट्स के घाटे की भरपाई होगी दरसल सरकार एक घंटे तक के सफर वाले छोटे शहरों के बीच सस्ती हवाई स्कीम उडान लेकर आई है, जो की जनवरी से लागू होगी इसके तहट एक घंटे तक के सफर के टिकट के लिए पच्चिस सो रुपे चुकाने होंगे हलाकि शहरों के बीच की दूरी 500 किलो मिटर से ज्यादा नहीं होनी चाहिए उसी वक्त इसकी चर्चा थी कि बड़े रूट्स के बीच हवाई सफर से घाटे की भरपाई होगी इसलिए रीजनल करेक्टिविटी फंड बनाया गया है लेवी लगाने से डोमेस्टिक के साथ साथ इंटरनेशनल हवाई सफर भी महंगा होनी की आशंका है समीर दिक्षित जी मीडिया और समीर दिक्षित हमारे समाधाता हमारे साथ जुड़ेंगे और हमारे साथ हर्शवर्दन एविएशन एक्सपर्ट हैं पर बात की जारी है लेवी लगाने की पिचासी सो रुपाई बड़े रूट्स पर तो जाहिर है उन्हीं आत्रियों के लिए जो इन छोटे शेरों के 20 सस्ती हवाई सेवा के लिए सफर करते हैं आज सस्टी टिकेट सोती है तो उनके लिए तो अब यह घाटे का सौधा हो जाएगा देखें सरकार ने पहले ही साफ कर दिया था कि रिजिनल कनेक्टिवटी स्कीम को प्रमोट करने के लिए और इसको उसको आपकेकत में तबदील करने के लिए वायविल्टिग फंड बनाया जाएगा और उसके लिए एरलाइन पर उनको दबाव दिया जाएगा यानिका उन पर सेंस्ट लागू किया जाएगा और वही सब्सक्राइब करेंगी तो यह देखा जा रहा है कि हर यात्री पर तक्रीबन 50 रुपय का खर्च हवाई फेयर में ज्यादा उनको देना पड़ेगा जैसे दिल्ली मुंबई में अगर आप उलान भड़ते हैं तो आपको आपका जो टोटल टिकेट है उसमें पचास से साट रुपय अत्रिक्त देने होंगे और यह जो फंड एरलाइन से लिया जाएगा यह रिजनल कनेक्टिविटी को प्रमोट करने के लिए उसको आगे बढ़ाने के लिए वाइवेलिटी गैप फंड जो सरकार बना जी फिलाल समीर से हमारा संपर्क तूट गया इस दोनों के लिए ही कैसे समझाएंगे इसे देखें सबसे पहली बात यह कि इस बात में तो कोई दो राय नहीं है कि रिजनल कनेक्टिविटी देश की एक जरूरत है पर जहां तक मेरा मानना है कि जो रिजनल कनेक्टिविटी फंड जो यह लगा रहा हैं इसके जवर्वत नहीं थी क्योंकि एक तो अभी जो आपकी जो एरलाइन्स इंडस्ट्री है जिसे आप मेन स्ट्रीम अभीशन कहते हैं वो बड़ी मुश्किल से घाटे से उबर के आई है जिसमें मेजर रोल सिर्फ फ्यूल के दाम में कमी आने का हुआ है पर अब आप उस प दाम फिर और जादे गिरने की संभावना है उसके अलावा फ्यूल के दाम आपने देखा पिछले तीन महीने तीन हफते में लगातार बढ़े हैं तो वो जो उनको थोड़ा बहुत गैब था वो कम हो रहा है और यह जो आप इंडायरेक्ट फॉर्म के टेक्सेशन कर रहे है उससे क्या है कि जो आम ट्रेवलर है उसके लिए एक अनवायबिल्टी का फेक्टर बनता है और तीसरा एक बहुत महत्पूर्ट प्रशन है कि सन 89 से 1989 से सरकार पैसेंजर सर्विस फीश के नाम पे पहले 10 रुपे लेती ती अब 100 रुपे लेती है तो वो पैसा सिर्फ इसी रिजनल कनेक्टिविटी के नाम पे उस टाइम लिया गया था जिसका कहीं उपयोग नहीं हो रहा है और हर साल सरकार आज की डेट में करीब एक करोड एक हजार करोड रुपे उस फंड में कलेक कर रही है तो मेरा प्रशनी है कि वो पैसा कहां जा रहा है जो आप इसी नाम से ले रहे थे तो आप उसको डाइवर्ट करिए इसके अलावा अभी आपकी जो रिजनल कनेक्टिव इस टीम है वो आपने सिर्फ अनाउंस करी है उसमें कितने लोग उसका प्रियोग कर रहे हैं कितने ऑपहरेटर आ रहे हैं कितने अप्री मिद्य अ बहुत करेए लेकिन क्या जो डूर तरीके से तयार होंगी देखी एक तो मैं ये कहना चाहूँगा कि मैं हर्षवर्द जी से पुरी तरह सहमत हूँ जी रीजिनल कनेक्टिविटी की आवश्यक्ता है लेकिन वायबिलिटी गैप फंडिंग इस नोट दी ओनली वे कि आप पेसेंजर से पैसा लें और उसको लगाएं और क्यों अप्शन अभी जैसे कि हर्षवर्द जी ने कहा क्या कुछ स्टेट्स ऐसी हैं जुन्होंने अभी तरह त्यारी की है रेडी हैं हम ये कह सकते हैं कि पहली जनुरी से फ्लाइट चालू होगी जो राज्य मंत्री हैं उन्होंने पहले कुछ समय पहले ये कहा था कि हाँ दिल्ली से आग नहीं हुई है सरकार पहले पैसा जमा करना चाह रही है उसके बाद दिखाना चाहती है क्या सरकार नहीं सोच सकती क्या इसके अलावा भी कोई दूसरा तरीका है जैसे कि अगर फंडिंग कोई अवश्क्ता होती है तो उससे उसकी भरपूरी कर्च है जैसे उधारन के तौर पर राज्य सरकार ATF के उपर में 25 से 30 प्रतीज तक का सेटलेक्स लगाती है एरपोर्ट के उपर में एरपोर्ट चार्जेज है क्या वो कॉंट्रिब्यूट नहीं कर सकते हैं सरकार उनको कहें कि 10 प्रतीशत 15 प्रतीशत जो वो वसूली करते हैं उसका वो 15 प्रतीशत भाग वायबिटी गैप फंडिंग में जाएगा लेकिन सरकार एक सीधा सरल जो उनको सबसे एजी लगता है टार्गेट पर सेंजर्स है कि चलिए एरलाइन पर लगा दीजिए एरलाइन पर सेंजर्स वसूली चरेगी और अगर टिकेट महंगे होंगे समीर आपका शुक्री और हमारे साथ दो खास महमान भी बने हुए थे इस मुद्धे पर उडान योजना पर हम बात कर रहे हैं आप दोरों का भी बहुत बहुत शुक्री